ओम गणपतये नमः। मिठाई बांटने का समय आ चुका है, लड्डू बांटने की कीजिए तैयारी। खुशखबरी खुशखबरी खुशखबरी। जी हाँ मित्रों 300 सालों के इतिहास के बाद इस बार गणेश चतुर्थी पर बन रहे हैं तीन अद्भुत और दुर्लभ महासंयोग। और इसी के साथ तीन राशियों की किस्मत पहुंचेगी सातवें आसमान पर। तो मित्रों एक एक करते हुए जानते हैं सभी भाग्यशाली राशियों की तरफ़ और साथ ही गणेश चतुर्थी के दिन किए जाने वाले कुछ आसान से उपायों के बारे में, जिनको करके आप भी अपनी सोई हुई किस्मत चमका सकते हैं, अपने भाग्य को जागृत कर सकते हैं। और पाँच ऐसे काम है जिनको भूल कर भी गणेश चतुर्थी वाले दिन नहीं करना चाहिए, नहीं तो पुण्य की जगह आपको पाप का भाग्य भी बनना पड़ सकता है। तो एक एक करते हुए सभी महत्वपूर्ण जानकारी अपन इस वीडियो में जानने वाले हैं। ऐसे में वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिए। और हाँ मित्रों, वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जय श्री गणेशाय नमः लिखते हुए वीडियो को अपने मित्रों के साथ फेसबुक पर ज़रूर शेयर कर दीजिए, ताकि काम की जानकारी का जो अपडेट है ना, वो सभी लोगों को मिल सके। वक्रतुंड महाकाय सूर्य कोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। जय श्री गणेशाय नमः मित्रों। इस साल 2023 में 300 सालों के इतिहास के बाद 19 सितंबर यानी कि गणेश चतुर्थी पर अद्भुत और विशेष महासंयोग का निर्माण हो रहा है। आपको बता दें, इस बार गणेश चतुर्थी पर शिव चतुर्थी का भी योग है और साथ ही ब्रह्म योग और शुक्ल योग जैसे अति दुर्लभ महासंयोग बन रहे हैं, जिससे गणेश चतुर्थी का जो महत्व है ना, वो सौ गुना तक बढ़ चुका है। और भगवान गणेश जी गजानन जी की कृपा से कई राशियों की किस्मत एकदम से चमकने जा रही है। तो चलिए एक एक करते हुए जान लेते हैं, सबसे पहली जो भाग्यशाली राशि बनेगी वो आती है मेष राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर ला, ली, लू, ले, लो, ए, चू, चे और चो से शुरू होता है, उनकी मेष राशि होती है। दोस्तों, भगवान विघ्नहर्ता के आशीर्वाद से मेष राशि वाले लोगों के सारे रुके हुए काम गणेश चतुर्थी से ही बन जाएँगे। परिवार से जुड़ी कोई भी गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है और संतान की तरक्की को देखकर आपको अति खुशी का अनुभव होगा। और साथ ही भगवान गणेश जी के आशीर्वाद से मेष राशि वाले लोगों को साल 2023 में दिसंबर तक किसी भी बड़ी प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करने का मौका मिल सकता है। आप अपना स्वयं का मकान, गाड़ी, वाहन वगैरह खरीद सकते हैं और साथ ही व्यापार में भी मनचाही बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। भगवान गणपति बप्पा के आशीर्वाद से आपके सारे रुके हुए जो काम थे ना, वो अब बनने लगेंगे और निजी जीवन में खुशियाँ आएगी। संतान पक्ष से भी शुभ समाचार प्राप्त होगा। अगर आप नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं, कहीं पर भी काम करते हैं ना, तो गणेश चतुर्थी के बाद से ही भगवान गणेश जी के आशीर्वाद से आपको नौकरी में प्रमोशन का योग बनेगा। कोई भी अच्छा और बड़ा पद आपको मिल सकता है। भगवान गणेश जी की कृपा से साल 2023 में आपको अचानक से धन प्राप्ति का महासंयोग भी बन रहा है, जिससे आपको कर्ज से छुटकारा मिलेगा और साथ ही काफ़ी अच्छी मात्रा में धन की बचत भी होगी। उसके अलावा जो विद्यार्थी है, प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं या कई दिनों से सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे थे ना, तो उनकी यह प्रयास अब पूर्ण होगी और गणेश चतुर्थी के बाद आपको कोई भी अच्छी और बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। कुंवारे लोगों का विवाह का योग भी बनेगा और दिवाली के बाद तक कहीं पर भी आपका एंगेजमेंट या शादी का जो बंधन है ना, वो फिक्स हो सकता है। जो व्यक्ति स्वयं का व्यापार करते हैं, पार्टनरशिप में कोई भी कामकाज करते हैं ना तो गणेश चतुर्थी के बाद से ही आपके भाग्य के दरवाजे जागृत होंगे और दोस्तों भगवान गणपति बप्पा के आशीर्वाद से आपको व्यापार में काफी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। आपको उपाय बताया गया है कि गणेश चतुर्थी के दिन भगवान गणेश जी को लाल सिंदूर चढ़ाएं, जिससे माता लक्ष्मी जी का विशेष रूप से आपको आशीर्वाद मिलेगा। चलिए जान लेते हैं अगली यानी कि दूसरी जो भाग्यशाली राशि बनती है उसके बारे में। उससे पहले आपको एक महत्वपूर्ण बात बताना चाहूंगा कि जिंदगी में आप कई ऐसे लोगों से मिले होंगे जो कि बहुत ही ज्यादा मेहनत करते हैं, तो वहीं कुछ लोगों से आप ऐसे भी मिले होंगे जो बहुत कम मेहनत करने के बावजूद भी बहुत ही आगे तक पहुंच जाते हैं। वहीं जिंदगी में आप कुछ ऐसे लोगों से भी मिले होंगे जो पूरी उम्र भर मेहनत करने के बावजूद भी आखिर वो हासिल नहीं कर पाते जिनके वो हकदार होते हैं, यानी कि जीवन उनका गरीबी में ही निकल जाता। मित्रों, ये ग्रहों का खेल नहीं तो और क्या है। और इसी के समाधान के लिए हमारे गुरुजी आप तक लेकर आए हैं आपके अपने जीवन के बारे में व्यक्तिगत यानी कि पर्सनलाइज्ड कुंडली, जिससे आप घर बैठे यह पता लगा सकेंगे कि आपके नौ ग्रह आपके बारे में क्या कहना चाहते हैं। क्या आपकी कुंडली यानी कि किस्मत में कोई दोष तो नहीं, अगर दोष है तो वो क्या है और उसका समाधान क्या है। कोई ग्रह आपके लिए कमजोर तो नहीं, उसको मजबूत करने का उपाय क्या है। आपका भाग्य उदय कब होगा, जीवन में अच्छे दिन कब आएंगे, नौकरी या व्यापार किसमें आपको ज्यादा सफलता प्राप्त होगी, आपके लिए भाग्यशाली रत्न कौन सा है, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी हम आपको कुंडली रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं, जिसको अभी जो आप ये स्क्रीन पर नंबर देख पा रहे हैं ना, उस पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं। और मात्र दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नामात्र की फीस में आप अपने संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। और हाँ, कुंडली बनवाना या गुरुजी को कुंडली दिखाना फ्री नहीं होता है और फ्री में थोड़ा बहुत ऐसे कुछ भी नहीं बताया जाता। ऐसे में आप फालतू कॉल या मैसेज करके अपना स्वयं का और गुरुजी का दोनों का समय खराब मत कीजिए। अगर आपकी कोई भी समस्या है जिसका आप समाधान चाहते हैं, जैसे कि आपका विवाह का योग नहीं बन रहा है, बहुत जगहों पर आप रिश्ता देख देख कर आखिर थक चुके हैं, परेशान हो चुके हैं, लेकिन कहीं पर भी कोई भी रिश्ता फाइनल नहीं हो पाता या रिश्ता होकर बार बार टूट जाता है। आपको संतान का सुख नहीं मिल रहा है, बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता, पति पत्नी के बीच आपस में बनती नहीं है या घर परिवार में लगातार लड़ाई झगड़ा बना रहता है, व्यापार में नुकसान हो रहा है, घर में धन की कमी बनी रहती है या आपके ऊपर कर्ज हो चुका है जिसको आप चुका नहीं पा रहे हैं। अगर कुछ भी समस्या है तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप पर संपर्क करके आप हमारे गुरुजी से बात कर सकते हैं और मात्र दो सौ इक्यावन रुपए की छोटी सी नामात्र की फीस में आप अपने संपूर्ण जीवन की महाजन्म कुंडली के बारे में जान सकते हैं। चलिए मित्रों, गणेश चतुर्थी के बाद अगली यानी कि दूसरी जो भाग्यशाली राशि बनेगी ना, वो आती है मिथुन राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर का, की, कु, बड़ा ग, छ, के, को और हा से शुरू होता है, उनकी मिथुन राशि होती है। मिथुन राशि वाले लोगों को गणेश चतुर्थी के बाद से ही भगवान गजानन जी का विशेष रूप से आपको आशीर्वाद और कृपा प्राप्त होगी। आपका भाग्य परिवर्तन होगा, अपार रूप से धन प्राप्ति के योग आपके बन रहे हैं। नौकरी और कारोबार दोनों में ही दुगुनी रफ्तार से प्रॉफिट मिलेगा। इसके अलावा घर और परिवार में भी आपके सुख समृद्धि बनी रहेगी। अपार धन की प्राप्ति होने की संभावना है और साथ ही जल्दी ही आप तरक्की की सीढ़ियां चढ़ने लगेंगे। दाम्पत्य जीवन में खुशियां अपने आप ही आपके घर आएगी। नौकरी करने वाले लोगों को प्रमोशन मिल सकता है। बस आपको हर एक काम को बहुत ही ईमानदारी के साथ जरूर करना है। चलिए जान लेते हैं अगली जो भाग्यशाली राशि बनेगी ना, वो आती है मकर राशि, जिनके नाम का पहला अक्षर भो, जा, जी, खी, खू, खे, खो, गा और गे से शुरू होता है, उनकी मकर राशि होती है। 19 सितंबर से ही भगवान गणेश जी के आशीर्वाद से मकर राशि वाले लोगों के मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी। चारों तरफ से धन का लाभ होगा। अगर कारोबार में कोई भी परेशानी चल रही है तो वो भी दूर हो जाएगी। गणपति बप्पा आपके रुके हुए सभी कामों को पूरा कर देंगे और जिन लोगों की अभी शादी नहीं हुई है ना, उन लोगों का विवाह का योग बनेगा। जल्द ही आपके घर में सहनाई गूंजने लगेगी, आपको मान सम्मान और प्रतिष्ठा मिलेगी। दोस्तों, गणेश जी की पूजा आपको मंदिर जाकर जरूर करनी है और मकर राशि वाले लोगों के इनकम के साधन बढ़ेंगे। नौकरी कारोबार से जुड़ी समस्याएं लंबे समय से अगर आपके चल रही थी ना, तो वो अब धीरे धीरे दूर होगी। व्यापार में आपको विशेष फल प्राप्त होगा, कार्य की सराहना होगी और इस अवधि में जो भी छात्र है, विद्यार्थी है, उनको सफलता की प्राप्ति हो सकती है। मेहनत का अनुकूल फल मिलेगा और आपकी महत्वाकांक्षाएं पूर्ण होगी। कारोबारी लोगों को भी इस समय अच्छा सा धन का लाभ हो सकता है और आपकी जो भी इच्छा है, जो भी मनोकामना है ना, वो पूर्ण होगी। इनकम में बढ़ोतरी के साथ ही पार्टनर से आपके पहले जो भी संबंध चल रहे थे ना, अब उनमें धीरे धीरे सुधार आएगा और भाग्य आपके लिए विशेष फल प्रदान करेगा। चलिए अब जान लेते हैं दोस्तों गणेश चतुर्थी के दिन किए जाने वाले कुछ आसान से उपायों के बारे में। उससे पहले जान लेते हैं गणेश चतुर्थी पर भगवान गजानन जी की पूजा विधि के बारे में। तो सबसे पहले तो मित्रों, गणेश चतुर्थी के दिन यानी कि 19 सितंबर के दिन सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जल्दी उठकर स्नान आदि कार्यों से निवृत्त हो जाएं और स्नान के बाद घर के मंदिर में दीप प्रज्वलित करें और इस दिन भगवान गणेश जी की प्रतिमा की स्थापना करें। गणपति भगवान का गंगा जल से अभिषेक करें और संभव हो तो इस दिन व्रत भी रखें। भगवान गणेश जी को पूजा के दौरान पुष्प अर्पित करें और पुष्प के बाद फिर उनको दुर्वा घास भी अर्पित करें। फिर भगवान गणेश जी को सिंदूर लगाएं और मन में भगवान गणेश जी का ध्यान करें। गणेश जी को लड्डू का भोग लगाएं। गणेश चतुर्थी के दिन मोदक या लड्डुओं का भोग लगाकर छोटे बच्चों को प्रसाद के रूप में वितरित करें और अंत में भगवान गणेश जी की आरती जरूर करें। इस तरह से विधि विधान के साथ आप भगवान गणेश जी की पूजा अर्चना करेंगे ना, तो विघ्नहर्ता आपके सभी कष्ट, सभी दुखों का हरण करेंगे और जीवन में सुख, समृद्धि और धन की प्राप्ति होगी। चलिए अब जान लेते हैं गणेश चतुर्थी के दिन किए जाने वाले कुछ ऐसे विशेष उपायों के बारे में जिनको करके आप अपने जीवन की समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहला उपाय अपन जानते हैं आर्थिक समस्या को दूर करने के लिए। दोस्तों, अगर आपके घर में भी धन की कमी बनी रहती है, आप कमाते दस हजार है लेकिन खर्च बारह हजार रुपए हो जाता है, मतलब कि अगर आपकी इनकम से ज्यादा आपका खर्च हो रहा है ना, और अगर आप आर्थिक समस्याओं से परेशान है, तो गणेश चतुर्थी के दिन 22 दुर्वा को एक साथ जोड़ लेना है और 11 जोड़े तैयार करने हैं। 22 दुर्वा को जोड़कर 11 अलग अलग जोड़े तैयार करें। ध्यान रखें कि हर एक गांठ दो दुर्वा से बनती है और इसके बाद 11 गांठों को भगवान गणेश जी के माथे से छूकर उनके चरणों में अर्पित कर दें और इसके बाद भगवान गणेश जी को गंध, फूल, दीपक और धूप आदि चीजें अर्पित करें। इस प्रक्रिया को आप अनंत चतुर्दशी तक करते रहें। ऐसा करने से भगवान गणेश जी की कृपा प्राप्त होती है और धन से संबंधित जो भी समस्या चल रही है ना, उससे उनको छुटकारा मिलता है। अगला एक महत्वपूर्ण उपाय है जीवन में उन्नति और सौभाग्य प्राप्ति के लिए। दोस्तों, गणेश चतुर्थी के दिन किसी भी कुमार के पास जाकर कुमार के चाक से थोड़ी सी मिट्टी लेनी है और अंगूठे के बराबर भगवान गणेश जी की मूर्ति बना लेनी है। दोबारा से बता रहा हूं, गणेश चतुर्थी के दिन आप किसी भी कुमार के घर जाइए, कुमार के घर जाकर कुमार के चाक से एक मिट्टी लेनी है और आपका अंगूठा जितना है ना उनके बराबर ही भगवान गणेश जी की मूर्ति बना लेनी है। और इसके बाद चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर विधि पूर्वक भगवान की पूजा अर्चना करें और ओम ह्रीम ग्रीम ह्रीम मंत्र का 108 बार जाप करें और यह आप लगातार अनंत चतुर्दशी यानी कि 10 दिन तक करते रहें। ऐसा करने से सभी विघ्न, सभी परेशानियां, सभी बाधाएं दूर होती है और सकारात्मक शक्ति आपके आसपास बनी रहती है। तो इस तरह से विधि विधान के साथ भगवान गणेश जी की पूजा अर्चना करने से जीवन में सभी दुख, दर्द, तकलीफें, समस्याएं जो भी है ना वो दूर होती है और तरक्की उन्नति के साथ ही आर्थिक रूप से आपको सक्षम बनते हैं। तो चलिए मित्रों, इसी के साथ फिलहाल के लिए इस वीडियो को यहीं पर देते हैं विराम। फिर से होंगे हाजिर एक और नई और काम की जानकारी के साथ। तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।